अमरित्पाल को पकड़ने के लिए लगातार पुलिस अपनी कारवाई कर रही है इसी बीच हर किसी को इंतजार है कि कब अमरित्पाल को लेकर कोई बड़ी खबर सामने आए अमरित्पाल की गिरफतारी को लेकर पूरे पंजाब पे अलर्ट है और इसी बीच आईजी पंजाब सुख्चेन सिंग गिल ने एक प्रेस कॉन्फरेंस करके कुछ एहम जानकारियां साजा की है आईजी सुख्चेन गिल ने बताया कि अमरित्पाल के कई साथियों की गिरफतारी हुई है और अभी भी सर्च ओपरेशन जारी है इसी सर्च ओपरेशन में अमरित्पाल की ब्रिजाग गाड़ी भी बरामत कर ली गई है खबर ये भी है कि अमरित्पाल के पहने हुए कपड़े भी बरामत किये गए पिप्याज गुर्थवरा साब उथे ग्रासीगए उस गुर्दाज अप देविच येट्प्डे चैंज करके पैंट र Chief पाके उस तो बाद देविची दो साईकल्यप्य रेस हो शारिवे दो साज़ज रखालब हाकने में अपील करना जाओंगा सारी फंजाबियान हो पंजाब पुलिस वारा अमरितपाल की कई तस्वीरें भी जारी की गई है शंका जदाई जा रही है कि अमरितपाल भेज बदल कर बॉर्डर पार करने की कोशिश भी कर सकता है पंजाब पुलिस ने अमरितपाल की कुछ तस्वीरें जारी की है और लोगों से सहयोग मांगा है कि अमरितपाल के पारे में अगर कहीं भी किसी भी तरह की कोई जानकारी मिले तो तुरंट उसे पुलिस के साथ साज़ा किया जाए और लोगों के खिलाब आम्स एक्ट लगाया गया है और ये भी एरासत में ले लिए गया है खबर ये भी है कि अमरितपाल जलंधर के नंगल गाओं के एक गुड़वारे में गया जहां उसने कपड़े बदले उसके बाद वो अपनी काड़ी छोड़कर बाइक पर फराख हुआ है चलिए ये तस्वीरे एक बार फिर से देख लीजिए अगर इस हुलिये से मिलता जुलता कोई शक्स आपको संदिक्द लगे तो तुरंत इसकी जानकारी किसी भी सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म के जरिए पुलिस के साथ जरूर सांचा करे जहां पंजाब पुलिस ततर्क है वहीं आसपास के राज्यों को भी अलर्ट मोड पर डाल दिया गया है जहां हर आने जाने वाले व्यक्ति की चेकिंग की जा रही है पुलिस का दावा है कि जल्द ही अमरित पार की गिरफतारी कर ली जाएगी